I V M.
वैसे मैं Wikipedia के बारे में बता दूं ब्रीफली, जिस पहले कि हम लोग आ, आ, समझ लें। तो Wikipedia में आप एक अकाउंट बना के कोई भी पेज एडिट कर सकते हो और वो पेज जनरली क्या होता है, आप पेज एडिट करोगे और अगर आपने कुछ बकवास लिखा है तो एक कम्युनिटी ऑफ एडिटर्स होती है जो कि वो उसे रिवर्स कर देगी वो चेंज को।
हम्म।
तो एकदम ओपन है वो, मतलब इससे ज्यादा ओपन कुछ नहीं है। आप Twitter का एल्गोरिथम थोड़ी ना चेंज कर सकते हो, लेकिन आप Wikipedia पे कंटेंट चेंज कर सकते हो। तो वो लोग उसमें भी ये करते हैं। अब कुछ बहुत कंट्रोवर्सी हो गई तो उस पेज को प्रोटेक्ट कर देते हैं कुछ समय के लिए, लेकिन अगर प्रोटेक्टेड नहीं है तो ज्यादातर पेज ओपन रहते हैं।
हम्म।
और कोई भी चेंज करने के लिए कंसेंसस चाहिए होता है, तो एडिटर्स टॉक पेज पे डिस्कस करते हैं वगैरह वगैरह, और जो कंसेंसस होता है उसके ऊपर डिसाइड करते हैं। तो इससे पहले Wikipedia का एक आइडिया था neutral point of view, NPOV, ये उनका बहुत बड़ा एक सिद्धांत है। तो वो उसके भी चेंज हुए हैं, परिभाषा चेंज हुई है। तो पहले न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब था कि आप कुछ भी डाल सकते हो, Wikipedia कोई भी पोजीशन नहीं लेगा और हर चीज जो आपने डाला है जब तक आपने एट्रीब्यूट किया है तो चलेगा, उसके ऊपर उन वो लोग कोई डिसीजन नहीं लेते थे। तो आप सोच सकते हो अगर ऐसा हो तो धीरे-धीरे, जैसे उन्होंने इस पेपर में एग्जांपल दिया, होम्योपैथी के ऊपर काफी डिस्कशन होने लगा कि कुछ कई लोग होम्योपैथी के आर्टिकल्स लिंक करके बोल रहे थे, देखो मैंने लिंक किया है द बेस्ट जर्नल और होम्योपैथी से और इसकी वजह से ये वैलिड है और Wikipedia को न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहिए।
अच्छा।
तो ये चलता रहा, तो धीरे-धीरे Wikipedia की क्वालिटी डिग्रेड होने लगी।
हम्म।
पर उसके बाद उन्होंने एक प्रिंसिपल लाया जिसमें ये जो न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू का अर्थ क्या है, इसमें ही उन्होंने बदलाव लाया।
हम्म।
और अभी हम लोग देखते हैं कि Wikipedia की क्वालिटी अभी भी ठीक है, मतलब इतनी बड़ी कम्युनिटी है, इतने लोग हैं उसमें, फिर भी लेकिन Wikipedia is largely reliable on a lot of things.
हम्म। हम्म।
तो ये एक दिलचस्प बात है। और कैसे उन्होंने हासिल किया, तो इस पेपर में उन्होंने जो फिलोसफी बोली है, उन्होंने बोला है कि जनरली हम लोग जब किसी कम्युनिटी की एवोल्यूशन देखते हैं या इंस्टीट्यूशन की, तो हम लोग देखते हैं कोई एक्सोजेनस शॉक है क्या, और हम लोग सोचते हैं कि कोई एक्सोजेनस शॉक की वजह से ही बदलाव आते हैं, है ना, मतलब बाहर से किसी ने प्रेशर डाला, पैसा डाला, नहीं डाला, या फिर आप जैसे बोल रहे थे Reddit के जो मीडिया कंपनी बायर थे उन्होंने खरीदा फिर भी उन्होंने प्रेशर नहीं डाला, उसकी वजह से एक कल्चर बनता है। लेकिन इस पेपर में वो बोलते हैं कि कुछ चेंज एंडोजेनसली भी हो सकता है, और Wikipedia में जो ये बदलाव आया वो धीरे-धीरे आया, एकदम नहीं आया, लेकिन वो एंडोजेनसली हुआ, एक्सोजेनसली नहीं हुआ। और एंडोजेनसली इस तरीके से हुआ कि जो अनचाहे एलिमेंट्स थे वो धीरे-धीरे करके इस प्लेटफॉर्म से निकलते गए, और जो ठीक एलिमेंट्स है, और ये उनका सब्जेक्टिव कॉल है, ठीक क्या है अनचाहे क्या है, वो उनकी स्ट्रेंथ कम्युनिटी में धीरे-धीरे बढ़ती गई और इसीलिए ओवर टाइम ये पॉपुलेशन लॉस की वजह से जो अ, उन्हें वांछित एलिमेंट्स थे वही रहे और जो अ, अ, मतलब डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स है या जो ऐसे एलिमेंट्स है जो बकवास पोस्ट कर रहे थे वो ओवर टाइम कम हो गए। तो और ये कैसे हुआ, वैसे उन्होंने काफ़ी डिटेल में बनाया। जैसे ये न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू जो गाइडलाइन थी उसमें, उसके बाद उन्होंने 2005 में एक रिलायबल सोर्सेज गाइडलाइन बनाई। ये भी कंसेंसस है सब लोगों ने, और कि कुछ सोर्सेज रिलायबल होते हैं, कुछ नहीं रिलायबल होते हैं।
हुँ।
तो उसके ऊपर एक, और फिर धीरे-धीरे करके अब एक, और एक फिर 2007 में फ्रिंज थियरी गाइडलाइन बनाई जिसमें बताया गया कि क्या फ्रिंज होता है क्या नहीं, और वो धीरे-धीरे करके इंस्टीट्यूशनलाइज हुआ। तो अब आप Wikipedia पे देखेंगे एक्चुअली उन्होंने क्लासिफाई किया है कि कुछ-कुछ ऐसे सोर्सेज होते हैं जो कि रिलायबल नहीं है और उनकी, उनको अगर आप साइट करेंगे तो वो आप, आपकी पॉइंट्स मतलब वो माने नहीं जाएंगे।
हुँ।
जैसे डेली मेल है, एक टैबलॉइड है ब्रिटिश में, पहले लोग बहुत साइट करते थे उसको और कुछ भी उल जलूल पोस्ट करते थे, लेकिन अब वो हो गया है कि अ, इस तरीके के कुछ हैं सोर्सेस जो कि कंसेंसस से स्थापित किए गए हैं कि ये वैलिड सोर्सेज नहीं है और अगर आप इसको साइट कर रहे हैं तो आपको और भी चीजें साइट करनी पड़ेंगी।
हुँ। हुँ।
तो अभी तकरीबन 38 ऐसे सोर्सेज हैं जो कि इसमें लिस्ट किए गए। तो धीरे-धीरे क्या हुआ, और इन्होंने एग्जाम्पल कई सारे दिए हैं कि इसकी वजह से एक तो आप देखेंगे Wikipedia ओपन है लेकिन इसको एडिट करना इतना आसान नहीं है। अ, मतलब आपको समझना पड़ता है कि किस तरीके के रूल हैं, क्या नॉर्म्स हैं, क्या एडिटिंग गाइडलाइंस है। तो ऑलरेडी एक फ्रिक्शन है उसमें, तो जो कमिटेड फॉलोअर है वही जाके बदलता है।
हुँ।
क्यों ओपन है लेकिन फिर भी थोड़ी फ्रिक्शन शायद किसी कम्युनिटी में ऐड करना अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है।
हुँ। हुँ।
इससे एक लेसन आप समझ सकते हैं।
और और एडिट जो एडिट कर रहा है उसको क्या मिलता है? जस्ट जानने के लिए पूछ रही हूँ, मुझे नहीं पता इसलिए। अब एडिट कोई क्यों करेगा? क्यों करता है एडिट कोई?
नहीं, एडिट लोग इस पैशनेट होते हैं इसीलिए करते हैं। और फिर उनको हम्म।
हाँ, तो आई थिंक वो इंट्रिंसिक मोटिवेशन वाले लोग जाके एडिट करते हैं क्योंकि उसका कोई डायरेक्ट रियल वर्ल्ड बेनिफिट नहीं है। शायद ये एक उसका एडवांटेज है। शायद हम हर चीज़ में काफ़ी बार हम इंसेंटिव दे देते हैं कि कुछ मिलेगा या आपका मतलब कुछ कुछ पॉइंट्स मिलेंगे या कुछ बढ़ेगा आपका तभी आप जाके कुछ चीज़ में पार्टिसिपेट करो। मुझे लगता है क्या क्या इसमें क्योंकि लोग इंट्रिंसिकली जिनको इंटरेस्ट है उस विषय में, उसको सही रखने में, वो ही कर रहे हैं, क्या उसकी वजह से ये फ़ायदा हो रहा है?
हम्म। नहीं, पर ख्याति शायद वो मोनेटाइज्ड नहीं है, लेकिन फिर भी वो इंसेंटिव तो बन जाता है, क्योंकि अभी भी लोग, लोग तो अपने, अ, रेज्यूमे में लिखते हैं I am a Wikipedia editor या मैं Wikipedia का पार्ट हूँ, और वो एक करेंसी है जो कि काफी लोग उसका प्रयोग भी करते हैं।
हाँ, ओके। हुँ।
तो, अ, नॉन, जैसे हम लोगों ने पिछले एपिसोड में डिस्कस किया था, अ, ब्लड के ऊपर, नहीं, नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव तो बन ही जाता है, तो वो है।
हाँ। हाँ। हाँ, ठीक है, मतलब इंसेंटिव तो है पर अलग प्रकार का इंसेंटिव है।
ठीक है, एक ये पॉइंट, हाँ, हाँ, हाँ।
I V M.